नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आप सबको defencetoday पर स्वागत है। अगर आपको डिफेंस के बारे में जानकारी रखना पसंद है, अगर डिफेंस के बारे में खुद को अपडेट रखना पसंद है, तो हमारे इस चैनल पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि हम लाते हैं दिन भर के कुछ टॉप न्यूज़ और कुछ नई जानकारी। दोस्तों, चलिए bayraktar टीबी टू ड्रोन के बारे में जान लेते हैं। इसीलिए भी जानना जरूरी होता है कि हो सकता आने वाले समय में हमारा प्यारा दुश्मन पाकिस्तान इस ड्रोन का इस्तेमाल कर सकता है और वो भी इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है। हाल ही फिलहाल में एक युद्ध हुआ था अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में, और दोस्तों बता दूं कि ये युद्ध में ड्रोन जो था इसका भूमिका बहुत अहम था। दोस्तों क्यों अहम था? इसलिए क्योंकि देखिए इसराइल दिया था किलर ड्रोन, किसको दिया था? अजरबैजान को, और Turkey से मिला था bayraktar टीबी टू ड्रोन। और ये दोनों ड्रोन इतने तहलका मचाए थे कि ये उस युद्ध में एक गेम चेंजर साबित हुए थे। ठीक इसी तरह आने वाले समय में फाइटर जेट की तुलना में ड्रोन का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, और इसी खतरे को देखते हुए हमें जान लेना चाहिए bayraktar टीबी टू ड्रोन का क्वालिटी क्या है, ये किस हद तक अटैक कर सकता है, कितना तबाही मचा सकता है, उस हिसाब से हमें प्रिपेयर भी करना होगा खुद को। दोस्तों इसीलिए कहा जा सकता है कि bayraktar टीबी टू ड्रोन पाकिस्तान का हाथ आ सकता है, क्योंकि काफ़ी समय में ऐसा देखा गया है कि इंडिया और Turkey का जो रिलेशन है इससे कहीं ज़्यादा अच्छा रिलेशन पाकिस्तान और Turkey का है। जब से धारा 370 हटाया गया है तब से पाकिस्तान का जो बौखलाहट है वो सबको पता है, और Turkey भी जो है ये काफ़ी समय ये कहा है कि कश्मीर जो है ये पाकिस्तान का हिस्सा है, और यूएन में भी खुली तौर से वो पाकिस्तान का सपोर्ट किया है। दोस्तों इतना नहीं, इससे भी कहीं ज़्यादा आगे बढ़ के Turkey ने ये भी कह दिया है कि वो पाकिस्तान का बड़ा भाई है। सो ये दिन दूर नहीं है Turkey पाकिस्तान को bayraktar टीबी टू ड्रोन बेच ना दे। हाल ही फिलहाल में एक न्यूज़ और भी आया था जिसमें यह बताया गया था कि bayraktar टीबी टू ड्रोन जो है इसे बेचा जा रहा है। 10 देशों का लिस्ट जारी किया गया था कि 10 देश इंटरेस्ट दिखाए हैं ये ड्रोन खरीदने के लिए। तो चलिए इस ड्रोन का जो खासियत है, इसका क्या स्पेसिफिकेशन है, इसका जो पेलोड कैपेसिटी है वो क्या है, चलिए हर तरीके से एक बार इसको जांच लेते हैं। ये drone medium altitude long endurance के लिए बनाया गया है। ये एक यूसीएवी है और इसमें कोई पायलट नहीं होगा, ये रिमोट के द्वारा कंट्रोल होगा। यह ड्रोन को बनाने वाली कंपनी का नाम है बायकार मैकिना। यह कंपनी तुर्किश आर्म फोर्सेस के लिए ड्रोन बनाती है। यह ड्रोन को अगस्त 2014 में पहली बार उड़ाया गया था, लेकिन अभी ये इन सर्विस है, यह भी सर्विस देती है टर्किश आर्म फोर्सेस को। अभी इसकी और भी वेरिएंट आने वाली है, जैसे कि bayraktar टीबी थ्री। दोस्तों अभी ये ड्रोन किस किस देश में इन सर्विस है, कौन कौन से देश इस ड्रोन का इस्तेमाल करती है, चलिए पहले बता देते हैं। अजरबैजान है, जो कि आप लोग को पता होगा कि हाल ही फिलहाल में नागोर्नो काराबाख में जो युद्ध हुआ था उसमें भी अजरबैजान ने इस ड्रोन का इस्तेमाल किया था और इस ड्रोन के सहारे जीत भी लिया था युद्ध को। दूसरी देश है लीबिया, तीसरी पोलैंड है, चौथी कतार है और पांचवी खुद Turkey भी है। इसके साथ साथ जो छठी देश है ये है यूक्रेन।
दोस्तों, ये छः देश अभी फ़िलहाल bayraktar T V two drone का इस्तेमाल करते हैं और जो पॉसिबल है कि ये किन किन देशों को बेचा जाएगा, तो चलिए उन देशों की लिस्ट भी एक बार बता देते हैं। चलिए दोस्तों, इन देशों के नाम सुन लीजिए। ये है Albania, Bulgaria, Hungary, Kazakhstan, Latvia, Morocco, Serbia, Somalia. दोस्तों, इतनी सारे देश हैं जो अभी ये जो bayraktar T V two drone है इन्हें खरीदने का इच्छा जताए हैं। जनरल कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं। इसमें क्रू एक भी नहीं होगी, पर ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन से ये कंट्रोल होगी, लेकिन इसके लिए तीन क्रू की ज़रूरत पड़ेगी। और यह जो ड्रोन है इसकी लेंथ है 6.5 मीटर और विंग स्पेन 12 मीटर है। मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है 650 केजी और पेलोड कैपेसिटी जो है ये 150 केजी है। फ्यूल कैपेसिटी 300 लीटर है। दोस्तों चलिए अब चलते हैं इसका जो परफॉर्मेंस है, ये परफॉर्मेंस कैसा देता है चलिए देख लेते हैं एक बार। इसकी मैक्सिमम स्पीड है 220 किलोमीटर प्रति घंटा है, क्रूज स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटा और इसकी जो रेंज है ये 150 किलोमीटर है। सर्विस सीलिंग, दोस्तों इसका मतलब ये कितनी ऊपर उड़ सकती है? दोस्तों ये 8200 मीटर ऊपर तक ये उड़ सकती है, यानी 27,000 फीट। एंड्योरेंस 27 आवर्स, यानी 27 घंटे तक ये हवा में बने रहेगी। दोस्तों इसकी जो आर्मामेंट्स है, यानी ये किस तरीके का बम कैरी कर सकती है, किस तरीके का मिसाइल कैरी कर सकती है, इसमें कितनी हार्ड पॉइंट्स लगी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे चार हार्ड पॉइंट्स लगी हुई है। ये एंटी टैंक मिसाइल को कैरी कर सकती है, साथ ही साथ लेज़र गाइडेड रॉकेट को फायर कर सकती है, एयर टू सरफेस लॉन्च कर सकती है तरह तरह के रॉकेट्स। दोस्तों इस तरीके से इसके साथ काफ़ी तरीके का मिसाइल्स भी आती हैं जो कि इसमें लॉन्च की जा सकती है। अगर आप पूरी तरीके से जानना चाहते हैं कि ये ड्रोन किस तरीके का मिसाइल्स, किस तरीके का बॉम्ब्स को लॉन्च कर सकती है, कितनी मात्रा में लॉन्च कर सकती है, तो दोस्तों मैं डिटेल्स बता दूंगा, आप comment कर देना, क्योंकि अगर मैं ऐसे ही बता दूंगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों अब आते हैं इसकी जो एवियोनिक्स है। दोस्तों इसमें जो रडार लगी हुई है ये मल्टीमोड ए ई एस ए रडार लगी है। दोस्तों यही थी एक छोटी सी जानकारी bayraktar T V two drone के बारे में। दोस्तों अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। रहता हूँ फिलहाल के लिए, जय हिंद, वंदे मातरम।